जिन जिन के घर में संकर भगवान का शिवलिन विराजरा है उनसे निवेदन करना चाहिए इतना सा हो बड़ा सा हो छोटा सा हो कंकर मात्र का हो इतना छोटा सा भी हो तो भगवान को निलाने के लिए जब बेठो इसनान कराने के लिए बेठो तब एक निवेदन जरूर है कि जो जल आप संकर जी को इसनान करा हूँ तो एक अलग थोड़ा सा पात्र कर लो एक छोटी सी पिलेट अलग कर लो उसमें निला लो निला कर थोड़ा सा भी भाग अगर संकर जी काम को मिल रहा है घर पर ही उसका जल अगर हमने छीट लिया है थोड़ा सा आचमन कर लिया है कोई तुमसे पूछे कि पितर और देव पितर में अंतर क्या है पितर और देव पितर में अंतर क्या आता है देव पितर का कारे क्या है हम जब भी भी कोई पूजन करते हैं तो केते पित्र देव था बोलते की नहीं बोलते हैं पर आज तक हम अब यह नहीं बोलते कि देव पित्र का कारे क्या है देव पित्र क्या है पित्र देव नहीं देव पित्र का कारे क्या है देव पित्तर का एक कारे है परमात्मा जीव को गर्भ में धारण करा देता है पर जो शरीर गर्भ के अंदर बच्चे का बनता है बेटा बेटी का जो गर्भ के अंदर शरीर बनता है वो देव पित्तर निर्मित करते है उनका काम क्या है देव पित्तर का सबसे बड़ा कारे ह कि गर्ब में जो बच्चा है, उस गर्बित बच्चे को शरीर कैसा देना, उसके नेत्र जोती कम रखना है, श्रवन शक्ती कम रखना है, उसके छाती में, उसके हिरदय में, उसके दिल में छेत करना है, हड़ी को कमजोर करना है, पाउं तेडा करना है, हाथ तेडा करना है, य यह देव पित्तर का को एक जैसे आप लोगों के स्मर्ण में होगा कि श्राद्ध पक्ष के अंदर चुटकी भराटा दर्वाजे की दोनों चोखट पर डाला जाता हूं किसी-किसी के यह दर्वाजेब पर आपेसे रांगोली बनाई जाती कहीं देखी आप लोगों ने कि नहीं देखी के हैं स्मर्ण में होगा किसी के दर्वाजेब आठा डाला 1976 वह दियोपित्तर के भाव से डाल के जिस बेटे का मंगल विवाह नहीं हो रहा हो कि सुबकारे की स भाइल कहीं लगी हुई है अटकी हुई है नहीं काम हो रहा हम उनसे कहेंगे ये जो 16 दिन शरात के हैं जितने दिन निकल गए निकल गए जितने दिन बचे हैं उन दिन में आपके दरवाजे के बहार एक चुटकी घर से आटा लाकर चोखट के इसोर चोखट के उसोर दोनों जगा चुटकी भग आटे को डालना प्रारम करो 16 दिन सरात के पून हो जब आम आवस्या आए किसी जलाशय सरोबर तलाब बावडी कुवा उसके पास में घी का दिया लगाकर आना बाबा से प्राथना करकर आना केवल बाविश से 24 दिन निकलते हैं और घर में कोई शुबका कारे की सूचना आना प्रारंब हो जाते हैं वो देव पित्तर का करें वो कारे देव पित्तर का वो देव पित्तर किस तरह से करेगा बेटे की शादी बेटी की शादी हम कहें किसी के 42 साल भी अगर उम्र हो गई है 40 साल 42 साल 35 साल 38 साल साधी नहीं हो रही तो कर कर देखना ए जर्भ में जो बच्चा है उस बच्चे को शरीर पूरा देना यह देव पित्तर का कार्यार पित्र देव और देव पित्तर में बहुत अंतर है अब तो थोड़ा सा रांगोली का काम जादा हो गया नहीं तो हमने पहले भी कथाओं में कहा है कि तीन जगा पर आटे की रांगोली काम करती है जिसका फल हज्जार गुना होता है तीन जगा पर आटे की रांगोली काम करती है हमने पहले भी कहा है पहला पित्रों की पूजन हो रही हो पित्रों का पाटा भरा रहा हो पित्रों के लिए जोत लग रही हो पित्रों के लिए या अन्य स्थान पर कहीं पूजन हो तो वहां पर आटे की रांगोली काम आते हैं वहां पर रंग विरंगी या पत्थर की रांगोली नहीं मिट्टी की रांगोली नहीं आटे की रांगोली काम आते हैं दूसरे नंबर पर तुम्हारे घर में यग्य हो रहाओ घर के बाहर यग्य हो रहाओ यग्य चल रहाओ उस यग्य में Tean परीधियां बनती है ब्रह्मा विश्णु महेश की देखिए आप लोगोंने यग्य कुंड जो बनाया जाता है उस यग्य कुंड पर पथर की रांगोल दूसरी दालना परारम कर दी आटे की रांगोली होती है। जब हम सानगे छोड़ते हैं, जिसके हम ऐगने पित्रों की मुग्ति प्राप्त हो जाती है। तीसरा आटे की रांगोली तीसरी घर में शादी हो रही हो मंडब बंढ़ हो उस मंडब के नीचे जब पूजन हो रही हो उस समय पर पत्थर की या मिट्टी की रांगोली नहीं अगर पण्डित पूजन करा रहे हैं या मंडप की पूजन हो रही है जिसके नीचे लड़का-लड़की की भावर होगी दुला बेठेगा, दुलेन बेठेगी वहां मिट्टी की रांगोली या पत्थर की रांगोली नहीए वो जगा पर आटे की हल्दी की रांगोली डाली जाते हैं अब आप क्या डालते हैं कि ने डालते हैं पता नहीं पर हमारे यहां सास्त्र रिती करती है यह तीन जगा की जो रांगोलियां हैं यह हमको आटे की रांगोली डलने से क्यों साधी के मंडप में पत्थर की रांगोली या मिट्टी की रांगोली क्यों नहीं डाली जाती शाधी के मंडप में यहां दुला दुलेन की साधी होती है मापंडिक जी भी आटे की रांगोली डाल देते हैं घर की बेन बेटी आटे की रांगोली डाल देती है उसका कारण क्या होता है जिसकी शादी में मंडब के नीचे आटे की रांगोली डलती है बहाँ पित्रों को निमंत्र नहीं देने की ज़र्वत पड़ती बहाँ पित्र उस वरकन्या को आशिरवात देते हैं जिसे उनका बंश बढ़ता है बंश भुकतान और ये मिश्शित है जिसकी शादी में जिसके विवह में आटे की रांगोली डल कर भावर हुई होगी उसके घर में संतान सुख रुख नहीं सकता उसकी यहां संतान का सुख होता ही है जिसकी आजकल ये पत्थर रंगोली डाल देते हैं डाल दिया और कह दिया बस क्योंकि आजकल फेशन में तो दुनिया जी रहे है वो आटे की रंगोली कौन डाले तो वो फेशन में चल गया तो संतान की प्राप्ती में भी थोड़ा सा अब तुम देखो पहले का समय आज का समय कितना अंतर है मारा पहले के समय में संतान का सुख साधी के एक दो साल में प्राप्त हो जाता था आज के समय में संतान का सुख जब तक दक्तर के हैं दोनों जाचनी करा कर जाएं दिखा कर नहीं आ जाएं सब लोग कर रहे हैं डक सब जरह देखो संतान डाक्तर साब बोले जाच करना पड़ेगी बहु की भी जाचोई बेटे की भी जाचोई साव अच्छा है उसके बाद भी संतान की प्रति शिवतत्व को जानने के शिव महापुराण की कथा करती है तीन जगा आटे की रांगोली की मूलता है बोलेंगे आप लोग पहला स्थान दर्वाजे की चोखट दोसरा स्थान बोलते जाव जल्दी यग्य कुंड तीसरा स्थान शादी का मंडप जहां पर भले चुटकी भराटे की तीन स्थान आटे की रांगोली के मूलता है